मसीह आन सांग होंग जो हमें जीवन का वृक्ष देने आए, इस उपदेश शीर्षक के साथ आइए हम भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष और जीवन के वृक्ष के बारे में अध्ययन करें। बाइबल की छियासठ पुस्तकें रहस्य से भरी है। इसलिए प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 में लिखा है कि हमें कभी भी बाइबल में कुछ भी नहीं बदलना चाहिए। प्रकाशित वाक्य पांच में यह लिखा है कि जब तक दाऊद का मूल नहीं आता, बाइबल की मोहरों को कभी खोला नहीं जा सकता। बाइबल मानव विज्ञान नहीं है। इस वजह से हम कैसे समझ सकते हैं कि बाइबल में क्या छिपा है? किसे आना चाहिए? परमेश्वर को अवश्य आना चाहिए। परमेश्वर की शिक्षाओं के बिना हमारे पास सही समझ नहीं हो सकती। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। एक माता ने अपने बच्चे के लिए दिन रात परमेश्वर से प्रार्थना की। जब वह प्रार्थना कर रही थी तो उसके चेहरे पर आंसू बहने लगे। इस बीच आंसू की एक बूंद कांच के एक छोटे टेस्ट ट्यूब में गिर गई। शिक्षक ने अपने छात्रों के सामने कांच का टेस्ट ट्यूब प्रस्तुत किया, जिसमें माता के ईमानदार आंसू थे। सभी लोगों, आप जो कांच का टेस्ट ट्यूब देख रहे हैं उसमें एक माता के आंसू की बूंद है। अब यदि हम अवयवों को विश्लेषण करें तो इसके अंदर कौन से तत्व हो सकते हैं? उनसे पूछा। उसने आगे कहा, विज्ञान संबंधी दृष्टिकोण से आंसू पानी और थोड़ी मात्रा में नमक से बने होते हैं। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि कुछ और भी है? शिक्षक ने फिर से पूछा, इस आंसू की बूंद में एक माता का अपनी संतान के प्रति सच्चा प्रेम निहित है। क्या आप किसी वैज्ञानिक उपकरण का उपयोग करके उस प्रेम को निकाल पाएंगे? क्या कोई इसे निकाल सकता है? उस आंसू की बूंद में अपनी संतान के लिए माता का सच्चा प्रेम और समर्पण है, लेकिन उन्हें उससे निकालना असंभव है। चूंकि हम इस मामले के बारे में सोच रहे हैं, तो आज आइए हम बाइबल में छिपी परमेश्वर की गहन इच्छा के बारे में विचार करें।
इस पृथ्वी पर आकर परमेश्वर ने हमारे लिए क्या प्रयास किए?
이 땅까지 하나님께서 친히 오셔서 우리를 위해서 무슨 수고를 하셨습니까?
चाहे वे आँसू की बूंद को कितनी बार भी विश्लेषण करे, उसके भीतर प्रेम और बलिदान को ढूंढना असंभव है।
아무리 아무리 성분을 분석해도 그 사랑과 희생에 대한 분석이 안 됩니다. 그러나 그 속에 수많은 것이 녹아 있습니다.
फिर भी उस आँसू की बूंद के भीतर कई तत्वों का संचार होता है।
어머니의 간절한 마음도 녹아 있고 자녀를 위해서 헌신하는 깊고 깊은 사랑도 거기 녹아 있고 그걸 그 어떤 도구를 가지고 채취해낼 수가 없더라는 것입니다.
अपनी संतान के लिए समर्पण और प्रेम के साथ साथ उसमें माता का हार्दिक हृदय है। इसे किसी भी उपकरण द्वारा नहीं निकाला जा सकता। आज हमें स्वर्गीय पिता और स्वर्गीय माता के बलिदान और प्रेम को समझना चाहिए, जो हमें जीवन का वृक्ष देने के लिए इस पृथ्वी पर आए।
오늘 저와 여러분들은 생명과를 주러 이 땅에 오신 우리 아버지의 그 헌신과 희생, 어머니의 그 사랑 이런 걸 이해를 할 수 있어야 됩니다.
हमें एहसास होना चाहिए उन्होंने हमसे कितना प्रेम किया है।
이만큼 우리를 아끼셨구나, 사랑하셨구나.
स्वर्गीय पिता और स्वर्गीय माता अपना मांस काटकर और अपना लहू बहाकर अपनी संतानों को बचाते हैं।
당신의 살을 깎아내시고 피를 흘리셔서 자녀를 살리시는 아버지 어머니의 위대한 사랑이 그 속에 녹아 있다는 것을 너희 또 아셔야 되겠습니다.
हमें बाइबल के भीतर प्रेम को पहचानना चाहिए।
자, 오늘 그런 내용을 가지고 성경의 말씀 한번 찾아보도록 하겠습니다.
आज इस मामले के बारे में आइए हम बाइबल के वचनों पर एक नजर डालें। आइए हम उत्पत्ति की पुस्तक अध्याय दो आयत सोलह देखें।
창세기 2장 16절의 말씀 함께
उत्पत्ति अध्याय दो आयत सोलह में यह लिखा है, और यहोवा परमेश्वर ने आदम को यह आज्ञा दी, तू वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, पर भले या बुरे के ज्ञान का जो वृक्ष है उसका फल तू कभी न खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाएगा उसी दिन अवश्य मर जाएगा।
창세기 2장 16절의 말씀 보시면 여호와 하나님이 그 사람에게 명하여 가라사대 동산 각종 나무의 실과는 내가 임의로 먹되 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라. 내가 먹는 날에는 정녕 죽으리라 하시니라. 자, 하나님께서 에덴 동산의 모든 나무의 실과는 다 먹어도 좋은데 선악을 알게 하는 이 나무의 실과는 먹지 말라.
परमेश्वर ने कहा, तू अदन की वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, पर भले या बुरे के ज्ञान का जो वृक्ष है उसका फल तू कभी न खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाएगा उसी दिन अवश्य मर जाएगा।
먹게 되면 죽게 되니까 결단코 먹지 말라 했습니다.
लेकिन आदम और हव्वा सर्प द्वारा भरमाए गए और फल खा लिया।
근데 아담과 하와는 뱀의 꾀임을 받아서 결국 선악과를 먹게 됩니다. 자, 이렇게 해서 결국 에덴 동산에 있지도 못하고 쫓겨남을 받게 되는 그런 안타까운 상황이 벌어지지 않습니까?
परिणाम स्वरूप उन्हें बाहर निकाल दिया गया। क्या ऐसी दयनीय स्थिति नहीं हुई? आइए हम अध्याय तीन पर जाएँ।
3장으로 한번 넘어가 보겠습니다.
अध्याय तीन आयत एक।
3장 1절 여호와 하나님의 지으신 들짐승 중에 뱀이 가장 간교하더라.
यहोवा परमेश्वर ने जितने बनेले पशु बनाए थे उन सब में सर्प द्रुत था। उसने स्त्री से कहा, क्या सच है कि परमेश्वर ने कहा तुम इस वाटिका के किसी वृक्ष का फल न खाना?
뱀이 여자에게 물어 가로되 하나님이 참으로 너희더러 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐.
स्त्री ने सर्प से कहा, इस वाटिका के वृक्षों के फल हम खा सकते हैं, पर जो वृक्ष वाटिका के बीच में है उसके फल के विषय में परमेश्वर ने कहा है कि न तो तुम उसको खाना और न उसको छूना, नहीं तो मर जाओगे।
여자가 뱀에게 말하되 동산 나무의 실과를 우리가 먹을 수 있으나 동산 중앙에 있는 나무의 실과는 하나님의 말씀에 너희는 먹지도 말고 만지지도 말라.
तब सर्प ने स्त्री से कहा, तुम निश्चय न मरोगे, वरन परमेश्वर आप जानता है कि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे उसी दिन तुम्हारी आँखें खुल जाएगी और तुम भले और बुरे का ज्ञान पाकर परमेश्वर के तुल्य हो जाओगे।
너희가 죽을까 하노라 하셨나니라. 뱀이 여자에게 이르되 너희가 결코 죽지 아니하리라. 너희가 그것을 먹는 날에는 너희의 눈이 밝아 하나님과 같이 되어 선악을 알지를 하나님이 아시니.
अतः जब स्त्री ने देखा कि उस वृक्ष का फल खाने के लिए अच्छा और देखने में मन भाव और बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य भी है, तब उसने उसमें से तोड़कर खाया और अपने पति को भी दिया और उसने भी खाया।
여자가 그 나무를 본즉 먹음직도 하고 보암직도 하고 지혜롭게 할 만큼 탐스럽기도 한 나무인지라. 여자가 그 실과를 따먹고 자기와 함께한 남편에게도 주매 그도 먹은지라.
तब उन दोनों की आँखें खुल गई और उनको मालूम हुआ कि वे नंगे हैं, इसीलिए उन्होंने अंजीर के पत्ते जोड़ जोड़कर लंगोट बना लिए।
이에 그들의 눈이 밝아 자기들의 몸이 벗은 줄 알고 무화과 나무 잎을 엮어 치마를 하였더라 되었습니다.
इस तरह आदम और हव्वा ने, जिन्हें शैतान ने भरमाया था, फल खा लिया और उनका मरना नियत था।
자, 이렇게 해서 결국 사단의 꾀임을 받은 아담과 하와는 선악과를 이제 먹게 되어서 영원히 죽을 수밖에 없는 존재가 되고 맙니다. 로마서 7장의 말씀과 같이 오호라 나는 천운한 사람이로다.
जैसा कि रोमियो अध्याय सात में लिखा गया है, मैं कैसा अभागा मनुष्य हूँ, मुझे इस मृत्यु की देह से कौन छुड़ाएगा?
누가 이 사망의 몸에서 나를 건져내랴. 이렇게 이제 자신들의 어떤 행위에 대해서 뉘우치고 회개해도 이미 하나님의 법을 어긴 이후이기 때문에 다시금 그 옛적 에덴의 생활로 돌아갈래야 갈 수 없는 그런 상황이 되고 말았습니다.
भले ही वे पश्चाताप करें, लेकिन वे पहले ही परमेश्वर की व्यवस्था का उल्लंघन कर चुके हैं। उनके लिए अदन की वाटिका अपने पूर्व जीवन में लौटना असंभव है।
자, 그렇지만 에덴 동산에는 선악과만 있었던 것은 아니죠.
लेकिन अदन की वाटिका में भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष ही एकमात्र वृक्ष नहीं था, जीवन का वृक्ष भी वहाँ था।
아주 중요한 생명과가 거기에 같이 있었습니다. 어떤 사람이라도 정녕 선악과를 먹은 죄를 저질렀다 하더라도 생명과만 먹을 수만 있다면 옛적의 그 모든 역사를 다시 회복할 수 있도록 되어 있지 않습니까?
भले ही किसी ने भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष से खाने का पाप किया हो, जब तक वह जीवन के वृक्ष से खा सकता है, क्या वह अपने पूर्व जीवन को बहाल नहीं कर पाएगा?
예. 이런 어떤 입장이기 때문에 생명과의 그 길로 죄인으로서는 들어가지 못하도록 그 길을 이제 막아 놓으십니다.
इसी कारण से परमेश्वर ने मार्ग को बंद कर दिया ताकि पापी जीवन के वृक्ष के पास न जा सके। आइए हम अध्याय तीन आयत 22 पर एक नजर डालें।
3장 22절의 말씀 한번 보겠습니다.
उत्पत्ति अध्याय तीन आयत 22।
창세기 3장 22절
फिर यहोवा परमेश्वर ने कहा, मनुष्य भले और बुरे का ज्ञान पाकर हम में से एक के समान हो गया है, इसलिए अब ऐसा ना हो कि वह हाथ बढ़ाकर जीवन के वृक्ष का फल भी तोड़ के खा ले और सदा जीवित रहे।
여호와 하나님이 가로사대 보라 이 사람이 선악을 아는 일에 우리 중 하나같이 되었으니 그가 그 손을 들어 생명나무의 실과도 따먹고 영생할까 하노라 하였습니다.
हमें इन दो पदों की विशेषताओं पर एक नजर डालने की जरूरत है।
선악과와 생명과의 특징에 대해서 잠깐 살펴볼 필요가 있겠는데요.
परमेश्वर ने भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष को उस वृक्ष के रूप में बनाया जो इसे खाने वालों को मृत्यु की ओर ले जाता है।
선악과를 지으실 때는 먹으면 죽는 어떤 과일로 하나님께서 만드셨고 생명과는 먹으면 영생하도록 하는 어떤 그런 특징을 가진 나무로 창조를 했습니다.
जीवन के वृक्ष के बारे में क्या परमेश्वर ने इसे एक ऐसे वृक्ष के रूप में बनाया जो इसे खाने वालों को अनंत जीवन की ओर ले जाता है। आइए हम आयत तेईस के साथ जारी रखें।
23절에 계속 봅니다. 여호와 하나님이 에덴 동산에서 그 사람을 내어보내어 그의 근본된 토지를 갈게 하시니 이같이 하나님이 그 사람을 쫓아내시고 에덴 동산 동편에 그룹들과 두루 도는 화염검을 두어 생명나무의 길을 지키게 하시니라 하였습니다.
इसीलिए यहोवा परमेश्वर ने उसको अदन की वाटिका में से निकाल दिया कि वह उस भूमि पर खेती करे जिसमें से वह बनाया गया था। इसलिए आदम को उसने निकाल दिया और जीवन का वृक्ष का मार्ग का पहरा देने के लिए अदन की वाटिका के पूर्व की ओर करूबों को और चारों ओर घूमने वाली ज्वालामयी तलवार को भी नियुक्त कर दिया। भले ही आदम और हव्वा जीवन के वृक्ष के पास जाना चाहते थे, लेकिन वहाँ कौन था?
범죄한 아담과 하와는 생명과의 그 길로 나아가기를 원한다 하더라도 거기에는 그룹 천사들이 어떻게 하고 있습니까?
परमेश्वर की आज्ञा पर करूबों ने ज्वालामयी तलवारें पकड़ी और जीवन के वृक्ष के मार्ग की रक्षा की।
화염검을 들고 아무나 그 길에 들어서지 못하도록 하나님의 명령에 의해서 전부 지키고 있는 이런 어떤 형국이 되고 말았습니다. 자, 그러면 에덴 동산에서 설명하고 있는 이 생명과 이 생명과만 먹을 수만 있다면 아담 하와로부터 유전되고 있는 모든 그 죄, 인류는 다 해방을 받을 수가 있는 것입니다.
यदि मानव जाति जीवन के वृक्ष में से खा सकती है तो वे उस पाप से मुक्त होने में सक्षम होंगे जो आदम और हव्वा से पारित किया गया था।
아담의 그 원죄가 계속 지금 유전되어서 오늘날 전 인류에게 전해지고 있는 것 아니겠습니까?
क्या आदम का मूल पाप आज भी सारी मानव जाति पर नहीं डाला गया है?
그 모든 원죄를 없애기 위해서는 인류가 생명과를 먹는 것입니다.
पाप को दूर करने के लिए मानव जाति को जीवन के वृक्ष का फल अवश्य खाना चाहिए। आपके पास कई तरह की चिंताएँ हो सकती हैं।
여러분들이 여러 가지 고민들이 많을 겁니다. 학생들은 공부를 해야 되겠고 경쟁자들과 너가 1등이냐 내가 1등이냐 다투어야 되겠고 직장인들은 어떻게 하면 또 직장에 떨어지지 않을까 상사들의 눈치도 봐야 되겠고 또 회사를 경영하는 대표라고 한다면 어떻게 잘 또 운영해서 좋은 어떤 이익을 남겨서 회사에도 보탬이 되게 할까 등등의 내용들을 가지고 지금 다 이 자리에 앉아 계실 것입니다.
छात्रों के लिए अध्ययन करने और परीक्षा में अपने साथियों के साथ प्रतिस्पर्धा करने की आवश्यकता है। जहाँ तक श्रमिकों की बात है तो उन्हें नौकरी से निकाले जाने और अपने बॉस के प्रति सचेत रहने की चिंता है। यदि आप किसी कंपनी के सीईओ हैं तो आप यह सोचकर चिंतित होंगे, मैं कंपनी को प्रभावी ढंग से कैसे संचालित कर सकता हूँ। इस तरह सभी लोगों को विभिन्न चिंताएँ होती है।
그러나 우리가 이 땅에 내려와서 다른 것은 다 잃어버린다 하더라도 꼭 찾고 챙겨가야 될 것이 있다면 이 생명과가 되겠습니다.
लेकिन भले ही हमें इस पृथ्वी पर गिरा दिया गया और हमने सब कुछ खो दिया, लेकिन एक चीज है जिसे हमें अवश्य ही खोजना चाहिए, वह जीवन का वृक्ष है।
예, 가장 중요한 것입니다.
यह सबसे महत्वपूर्ण है।
이걸 잃어버리면 절대 안 되는 것입니다.
हमें इसे कभी नहीं खोना चाहिए। जब परमेश्वर हमें अदन की वाटिका के इतिहास के माध्यम से मूल पाप के प्रति जागृत करते हैं, तो हमें इस मामले का उत्तर खोजना चाहिए।
우리 인류의 어떤 것 원죄에 대한 내용들을 하나님께서 에덴 동산의 역사를 통해서 일깨워 주실 때 거기에 대한 해답을 우리가 찾아가는 것이 이 땅에 살아가는 이유라고 말할 수가 있는 것입니다.
यही इस पृथ्वी पर हमारे अस्तित्व का कारण है।
예, 그런 것을 이제 모르다 보니까 사람들은 그저 오늘 어떻게 하면 돈은 많이 벌까?
चूँकि लोग यह नहीं जानते, वे केवल यही सोचते हैं, मैं बहुत सारा पैसा कैसे कमा सकता हूं, मैं दूसरों से बेहतर कैसे बन सकता हूं।
어떻게 하면 남들보다 더 잘한다는 소리를 들을까? 이런 것에만 지금 급급해서 살고 있는데요.
वे ऐसी चिंता के स्थिति में हैं। यह वास्तव में दुर्भाग्यपूर्ण है।
참 안타까운 일이 아닐 수 없죠. 예, 그래서 창세기 말씀과 같이 선악과로 말미암아 비롯된 어떤 죄의 시작이라고 한다면 생명과는 이 선악과에 대한 모든 죄의 그 문제를 풀어주는 하나의 위대한 열쇠가 될 것입니다.
जैसा कि उत्पत्ति में लिखा गया है, चूँकि पाप भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष से शुरू हुआ, इसलिए जीवन का वृक्ष पाप के सभी मुद्दों को हल करने वाली कुंजी बनता है।
그래서 성경에도 하나님께서 너희에게 약속하신 약속이 이것이니 뭐라고요?
इसलिए बाइबल में यह लिखा है, जिसकी परमेश्वर ने हमसे प्रतिज्ञा की है वह क्या है? वह अनंत जीवन है।
이 영생이라는 생명과의 특징이 뭡니까?
जीवन के वृक्ष की विशेषता क्या है? जो इसे खाते हैं वह उनकी अनंत जीवन की ओर अगुवाई करता है।
먹기만 하면 영생하는 내용으로서 허락해 놓으셨고 그래서 하나님께서 우리에게 주신 그 약속은 다른 것이 아니라 영원한 생명을 우리에게 주시겠다는 것.
उस प्रतिज्ञा के बारे में सोचिए जो परमेश्वर ने हमें दी है, वह हमें अनंत जीवन देना है। दूसरे शब्दों में परमेश्वर हमें क्या देंगे?
다시 말해서 뭘 주신다는 뜻입니까? 에덴 동산의 그 역사를 보면요.
अदन की वाटिका के इतिहास के बारे में सोचिए। आखिरकार जीवन के वृक्ष के बिना हमें अनंत जीवन नहीं दिया जा सकता।
결국 우리에게 생명과 없이는 영원한 생명이 주어질 수 없기 때문에 그래서 그걸 약속해 놓으셨던 것 아니겠습니까?
क्या यही कारण नहीं है कि परमेश्वर ने हमसे अनंत जीवन का वादा किया?
예. 우리 신앙에 있어서 이런 믿음도 좋고 저런 믿음도 다 좋습니다만 가장 근원적인 이 생명과를 다시 찾지 아니하면 신앙생활 100년을 해도 소용이 없습니다.
जब हमारे विश्वास की बात आती है तो जीवन के वृक्ष को पुनर्स्थापित किए बिना विश्वास के जीवन के सौ वर्ष भी व्यर्थ होंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसके बिना कोई भी पाप से मुक्त नहीं हो सकता।
선악과의 그 죄에서 절대 풀려날 수가 없기 때문에.
तब जीवन के वृक्ष की वास्तविकता क्या है?
그래서 과연 비유로 되어 있는 이 생명과의 실체는 무엇일까? 그 실체에 대해서 우리 한번 찾아가 보도록 하겠습니다.
आइए जीवन के वृक्ष की वास्तविकता के बारे में जानें।
요한복음 6장
आइए हम यूहन्ना की पुस्तक अध्याय छह पर जाएँ। आइए हम आयत तिरपन देखें।
53절 말씀 보겠습니다.
यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जब तक तुम मनुष्य के पुत्र का मांस न खाओ और उसका लहू न पियो, आपके पास क्या नहीं होगा?
예수께서 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 인자의 살을 먹지 아니하고 인자의 피를 마시지 아니하면 너희 속에 뭐이 없다고요?
तुम में जीवन नहीं। जो मेरा मांस खाता और मेरा लहू पीता है, उसके पास क्या है?
생명이 없나니 내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 뭘 갖는다고 했습니까?
अनंत जीवन उसी का है। यहाँ हमें अनंत जीवन शब्द पर ध्यान देने की आवश्यकता है।
여기 영생이라는 이 대목에 우리가 좀 주목할 필요가 있겠습니다. 오직 에덴 동산의 생명과 외에는 다른 영생 얻을 수 있는 방법이 인류에게는 없습니다.
मानव जाति के लिए जीवन के वृक्ष के अलावा अनंत जीवन पाने का कोई रास्ता नहीं है।
근데 2000년 전 예수님께서 이 땅에 인류의 생을 불쌍히 여기셔서 친히 오셔서 어떤 가르침을 설파하고 계십니까?
फिर भी 2000 साल पहले जब यीशु मानव जाति पर दया करते हुए इस पृथ्वी पर आए तो उन्होंने किस शिक्षा का प्रचार किया?
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 뭘 갖는다고요?
उन्होंने कहा, जो मेरा मांस खाता और मेरा लहू पीता है, उसके पास क्या है?
영생을 가졌다라고 이렇게 말씀을 하시고 마지막 날에 내가 그를 다시 살리리니 내 살은 참된 양식이요 내 피는 참된 음료로다.
अनंत जीवन उसी का है और मैं उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाऊँगा, क्योंकि मेरा मांस वास्तव में खाने की वस्तु है और मेरा लहू वास्तव में पीने की वस्तु है।
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 내 안에 거하고 나도 그 안에 거하나니라고 했습니다.
जो मेरा मांस खाता और मेरा लहू पीता है, वो मुझमें स्थिर बना रहता है और मैं उसमें। अदन की वाटिका में परमेश्वर ने कहा कि जो कोई जीवन के वृक्ष में से खाता है, वह अनंत जीवन प्राप्त कर सकता है।
에덴 동산에서는 생명과를 먹어야 영생 얻는다고 하신 이 말씀이 요한복음 6장에서 예수님께서 친히 인자의 살과 인자의 피를 먹고 마시면 영생하게 된다라고 알려주셨습니다.
और यूहन्ना छह में यीशु ने कहा कि जो मनुष्य के पुत्र का मांस खाता है और उसका लहू पीता है, अनंत जीवन उसी का है।
그렇다면 창세기에 등장하는 에덴 동산의 그 생명과의 비유는 신약에 와서 짝된 말씀을 통해서 보니까 예수님의 살과 예수님의 피 그 자체가 에덴 동산에 뭐였습니까?
नए नियम में इस जोड़े वचन के द्वारा हम जीवन के वृक्ष की वास्तविकता को समझ सकते हैं। अदन की वाटिका में यीशु का मांस और उनका लहू किसे दर्शाता है? यदि हम समस्या की बारीकी से जांच करें तो हम इसका उत्तर पा सकते हैं।
그 문제를 자세히 들여다보면 그 속에 답이 있습니다.
क्या लोग नहीं कहते कि जहां समस्या है वहां समाधान है?
그래서 흔히들 문제가 있는 곳에 뭐가 있다고 하죠? 예. 에덴 동산의 그 문제 속에 그 죄를 풀 수 있는 답이 있었거든요.
पाप का समाधान अदन की वाटिका में है।
근데 인류에게 허락된 영생의 방법은 에덴에서는 생명과 외에는 없다라고 했으니 예수님의 살과 피는 에덴 동산에 바로 무엇을 의미하는 것입니까?
चूंकि यह लिखा है कि अदन की वाटिका में जीवन के वृक्ष के अलावा अनंत जीवन का और कोई मार्ग नहीं है, इसलिए यीशु का मांस और लहू किसे दर्शाता है?
예, 생명과를 의미한다는 사실도 확인될 수가 있겠습니다.
यीशु का मांस और लहू जीवन के वृक्ष को दर्शाता है।
예, 그래서 구약은 그림자요, 신약은 실체라고 말하고 있지 않습니까?
पुराना नियम एक छाया है और नया नियम वास्तविकता है।
예, 그림자로 이루어진 이와 같은 그 에덴 동산의 생명과의 그 역사 속에 그리스도께서는 실체인 생명과 즉 그리스도의 살과 보혈의 피를 통해서 우리 모든 인류 인생에게 영생을 주겠다라고 약속을 그렇게 해 주셨던 것입니다.
अदन की वाटिका में जीवन का वृक्ष एक छाया है। वास्तविकता क्या है? मसीह अपने मांस और लहू के द्वारा मानव जाति को अनंत जीवन देने की प्रतिज्ञा करते हैं, जो कि जीवन के वृक्ष की वास्तविकता है।
자, 그렇다면 예수님의 살과 피를 어떻게 먹어야 될까요?
तब हम यीशु का मांस कैसे खा सकते हैं और उनका लहू कैसे पी सकते हैं? यदि इसे गलत समझा जाता है तो प्रथम चर्च जैसा उत्पीड़न हो सकता है।
이 문제가 이제 조금 오해가 되면 초대교회와 같은 핍박이 일어납니다.
प्रथम चर्च के समय में जब कई अन्य जातियों ने ईसाइयों को सताया तो उन्होंने यह कहते हुए उन पर आरोप लगाया,
초대교회 당시에 많은 그 이방인들이 기독교인들을 핍박하고 또 굉장히 그 심한 고문에 고통을 받게 할 때 저 기독교인들은 인류를 먹는 그러한 종교 집단이다.
ईसाई मनुष्य का मांस खाते हैं, वे एक दुष्ट संगठन है।
아주 숭악한 살과 피를 먹는다고 하니까 그런 어떤 오명을 씌워서 콜로세움이나 이런 데로 자꾸 끌고 다니면서 사자의 밥이 되기도 하고 인간 촛대가 되기도 하고 그렇게 이단시에서 몰아서 멸절하는 것입니다.
उन्होंने ईसाइयों पर ऐसी बुरी अफवाहों के साथ कलंक लगाया और उन्हें अखाड़े में शेरों के लिए भोजन और मानव मोमबत्तियाँ बनाया। इस तरह उन्होंने ईसाइयों को विधर्मी कहा और उन्हें मार डाला। यीशु ने कहा, जो मनुष्य के पुत्र का मांस खाता है और उसका लहू पीता है, अनंत जीवन उसका है।
예수님께서는 인자의 살을 먹고 인자의 피를 마시면 영생 얻으리라 하신 이 말씀이, 이 가르침이 이 초대교회에서는 그대로 지켜지고 전해졌던 것이기 때문이거든요.
यह शिक्षा प्रथम चर्च में मानी गई थी।
그리스도의 살과 피를 그럼 어떻게 먹고 마시라고 하셨는지 자, 우리 마태복음 26장을 한번 열어보겠습니다.
तब हम कैसे मसीह का मांस खा सकते हैं और उनका लहू पी सकते हैं? आइए हम मत्ती की पुस्तक अध्याय 26 पर जाएँ। मत्ती अध्याय 26 आयत 17 में यह लिखा है, अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन चेले यीशु के पास आकर पूछने लगे, तू कहाँ चाहता है कि हम तेरे लिए फसह खाने की तैयारी करें?
마태복음 26장 17절의 말씀 보시면 무교절의 전날에 제자들이 예수께 나와서 가로되 유월절 잡수실 것을 우리가 어디서 예비하기를 원하시나이다.
उसने कहा, नगर में अमुक व्यक्ति के पास जाकर उससे कहो, गुरु कहता है कि मेरा समय निकट है, मैं अपने चेलों के साथ तेरे यहाँ पर्व मनाऊँगा।
가라사대 성안 아무에게 가서 이르되 선생님 말씀이 내 때가 가까웠으니 내 제자들과 함께 유월절을 너 집에서 지키겠다 하시더라 하라 하신대.
अतः चेलों ने यीशु की आज्ञा मानी और उन्होंने क्या तैयार किया?
제자들이 예수의 시키신 대로 하여 뭘 준비했다고요?
फसह तैयार किया।
유월절을 예비하였더라고 했습니다. 아니, 생명과와 살과 피가 유월절과 무슨 관계가 있어서 이 성경 내용을 우리가 지금 보고 있을까요?
जीवन के वृक्ष, यीशु का मांस और लहू और फसह के बीच में क्या संबंध है?
26절에 가서 그 답을 한번 확인해 봅니다.
आइए इसका उत्तर आयत 26 में खोजें। आयत 26, जब वे खा रहे थे, जब वे फसह मना रहे थे,
26절. 저희가 먹을 때에 바로 유월절이 계속 이어지고 있습니다.
तो यीशु ने रोटी ली और आशीष मांगकर तोड़ी और चेलों को देकर कहा, लो खाओ, यह क्या है?
예수께서 떡을 가지사 또 하시고 떼어 제자들을 주시며 가라사대 받아 먹으라. 이것이 뭐라고요?
यह मेरी देह है।
내 몸이라고 하시면서 거룩하신 당신의 성체로서 유월절 떡에 그런 의미를 부여해 놓으셨습니다.
उन्होंने कहा कि फसह की रोटी उनकी देह है। आयत 27, फिर उसने कटोरा लेकर कटोरे में फसह का दाखमधु था, धन्यवाद किया और उन्हें देकर कहा, यीशु उन्हें क्या करने की आज्ञा दी?
27절입니다. 또 잔을 가지사 사례하시고 유월절에 포도주가 담겨 있는 잔입니다. 저희에게 주심에 가라사대 너희가 다 이것을 어떻게 하라고요? 이것을 마시라.
तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि यह वाचा का यह किसका लहू है?
이것은 죄 사함을 얻게 하려고 많은 사람을 위하여 흘리는 바 누구의 피라고 했습니까?
मेरा वह लहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित्त बहाया जाता है।
나의 피, 곧 언약의 피니라 했습니다.
आइए हम यूहन्ना अध्याय 6 और मत्ती अध्याय 26 के वचनों को जोड़े वचनों के रूप में देखें।
요한복음 6장과 마태복음 26장을 연결해서 연결 말씀으로 살펴 바라보게 된다면 인자의 살을 먹고 인자의 피를 마시는 자는 영생을 가졌다는 그 말씀은 예수님의 살로 표상된 유월절의 떡과 예수님의 피로 표상된 유월절의 그 포도주, 유월절 만찬 예식에 참여하는 모든 사람들은 뭘 먹고 마신 사람들입니까?
यीशु ने कहा, जो मनुष्य के पुत्र का मांस खाता है और उसका लहू पीता है, अनंत जीवन उसका है। जैसा कि हमने अभी पढ़ा है, फसह की रोटी और दाखमधु उनके मांस और लहू को संकेत करते हैं। इसलिए फसह में भाग लेने वालों के बारे में क्या कहा जा सकता है?
예수님의 살과 예수님의 피를 먹고 마셔서 예수님의 영생 줄 것이다 하는 약속에 참여할 수 있는 것입니다.
वे वे हैं जो यीशु का मांस खाते और उनका लहू पीते हैं। इस प्रकार वे यीशु की अनंत जीवन देने की प्रतिज्ञा में भाग ले सकते हैं। दूसरे शब्दों में फसह जीवन का वृक्ष है।
다시 말하면 이 유월절은 에덴 동산의 바로 생명과입니다.
그렇다면 오늘날 이 지구촌에 수없이 많은 해변가의 모래알 같은 교회들이 있는 그 교회들이 유월절을 지키지 않고 있습니다.
आजकल समुद्र के किनारे की रेत की तरह अनगिनत चर्च है, लेकिन वे फसह नहीं बनाते। यह तथ्य कि वे फसह नहीं मनाते हैं, यह दिखाता है कि उनके पास जीवन का वृक्ष नहीं है।
유월절이 없다는 것은 저들에게 생명과가 주어지지 않았다는 얘기입니다. 생명과가 없다라고 하는 것은 그들이 죄의 지배를 받고 있는 그 위치에 놓여 있다는 증거가 되겠습니다.
यह तथ्य कि उनके पास जीवन का वृक्ष नहीं है, यह साबित करता है कि वे पाप के वश में हैं। क्या फसह का पर्व वह सत्य नहीं है जो हमें पाप और मृत्यु की शक्ति से बचाता है?
유월절은 우리에게 이런 죄와 사망의 권세에서 어둠의 권세에서 건져내어서 영생을 또 생명으로 나아갈 수 있는 이 놀라운 길을 열어주는 진리 중에 진리 아니겠습니까?
क्या फसह का पर्व हमें अनंत जीवन पाने की अनुमति नहीं देता?
네. 인류 인생에 있어서 가장 필요한 게 바로 뭡니까?
इसीलिए मनुष्य को सबसे अधिक किसकी आवश्यकता है? यह भौतिक संपत्ति या अकादमिक ज्ञान या लोगों की प्रशंसा नहीं है।
물질도 아니고 학식도 아니고 또 사람들의 어떤 환호와 찬사도 아니고 그 어떤 것을 가지고도 천국은 들어갈 수 없는
कोई भी इन चीजों के साथ स्वर्ग के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता। क्या स्वर्ग का राज्य वह स्थान नहीं है जहाँ हम जीवन के वृक्ष के सत्य के साथ प्रवेश कर सकते हैं?
그러나 이 생명과의 진리를 가지고는 갈 수 있는 곳이 천국 아니겠습니까? 그래서 이 땅에 오셔서 세우신 진리의 제도가 유월절입니다.
इसी वजह से परमेश्वर इस पृथ्वी पर आए और सत्य के नियम फसह को स्थापित किया।
유월절을 그래서 새 언약이라고까지 성복시켜 주셨습니다.
इसके अलावा उन्होंने इसे नई वाचा कहा।
누가복음 22장 7절의 말씀 보겠습니다.
आइए हम लूका की पुस्तक अध्याय 22 आयत 7 पर जाए। आइए हम अध्याय 22 आयत 7 पर एक नजर डालें।
22장 7절의 말씀 보시면 유월절 양을 잡을 무교절 일이 이른지라 예수께서 베드로와 요한을 보내시며 가라사대 가서 우리를 위하여 유월절을 예비하여 우리로 먹게 하라.
तब अखमीरी रोटी के पर्व का दिन आया, जिसमें फसह का मेमना बलि करना आवश्यक था। यीशु ने पतरस और यूहन्ना को यह कहकर भेजा, जाकर हमारे खाने के लिए फसह तैयार करो। आइए हम आयत 13 पर जाए।
13절로 넘어 저희가 나가 그 하시던 말씀대로 만나 유월절을 예비하니 때가 이르매 예수께서 사도들과 함께 앉으사 이르시되 내가 고난을 받기 전에 너희와 함께 이 유월절 먹기를 어떻게 했다고요?
उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसह तैयार किया। जब घड़ी आ पहुँची तो प्रेरितों के साथ भोजन करने बैठा और उसने उनसे कहा, मुझे बड़ी लालसा थी कि दुख भोगने से पहले यीशु ने क्या करने की बड़ी लालसा की, यह फसह तुम्हारे साथ खाऊं।
원하고 원했다 하셨습니다.
क्या आप समझ सकते हैं कि यीशु ने इस फसह को खाने की बड़ी लालसा क्यों की?
왜 이토록 예수님께서 간절히 원하셨는지 이해가 되십니까?
ऐसा इसलिए है क्योंकि फसह के बिना मानव जाति के पापों का कोई हल नहीं है।
이것이 없이는 인류의 죄를 해결시켜줄 내용이 없기 때문입니다.
हमारे लिए स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने की सबसे महत्वपूर्ण कुंजी इस सत्य के अंदर है।
우리가 천국 돌아갈 수 있는 가장 중요한 어떤 키가 바로 이 속에 있기 때문에 이 유월절 지키기를, 이 유월절 먹기를 하라고 원하는 이것이 이제 이루어져야지만 인류에게 막혀있던 생명과의 그 길이 비로소 열릴 수 있기 때문에 유월절 지키는 장면은 마태복음 장면과 똑같습니다.
इसलिए यीशु ने कहा, मुझे बड़ी लालसा थी कि दुख भोगने से पहले यह फसह तुम्हारे साथ खाऊं। केवल तभी जीवन के वृक्ष का मार्ग जो बंद हो गया था आखिरकार खोला जा सकता है। आइए फसह मनाने का दृश्य देखें। आइए हम आयत 19 पर जाएँ।
19절로 넘어가 보겠습니다.
आयत 19,
19절의 말씀 보시면 또 떡을 가져 사례하시고 떼어 저희에게 주심에 가라사대 이것은 너희를 위하여 주는 뭐라고요?
फिर उसने रोटी ली और धन्यवाद करके तोड़ी और उनको यह कहते हुए दी, यह मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है।
유월절 떡을 가리켜서 내 몸이라 하시고 너희가 이를 행하여 나를 기념하라 하시고 저녁 먹은 후에 잔도 포도주가 담긴 잔을 들고서 축사하시면서 이와 같이 하여 가라사대 이 잔은 내 피로 세우는 뭐라고요?
यीशु ने कहा कि फसह की रोटी उनकी देह है, मेरे स्मरण के लिए यही किया करो। इसी रीति से उसने भोजन के बाद कटोरा भी यह कहते हुए दिया, कटोरे में फसह का दाखमधु था। यह कटोरा मेरे उस लहू में जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है।
새 언약이니 곧 너희를 위하여 붓는 것이더라 하고 했습니다.
यह कटोरा क्या है? नई वाचा है।
फसह नई वाचा का सत्य है। नई वाचा के द्वारा हम पापों की क्षमा प्राप्त कर सकते हैं। नई वाचा के द्वारा मसीह परमेश्वर हमारे बीच मध्यस्था की भूमिका निभाते हैं। वह हमारे सभी पापों को क्षमा करते हैं और वह हमारे पापों को फिर स्मरण नहीं करेंगे। वह हमें स्वर्गीय विरासत, स्वर्ग का राज्य भी देते हैं।
하나님 나라를 기업으로 받을 수 있도록 이 유월절 생명과의 진리를 이 땅에 가지고 오신 것입니다.
इन सभी कारणों से वह हमारे लिए जीवन के वृक्ष का सत्य फसह लेकर आए।
그럼 이 유월절 생명과의 진리는 아무나 가지고 올 수 있는 것입니까?
तब क्या कोई भी फसल आ सकता है? जब हम जांच करते हैं कि उत्पत्ति में क्या लिखा है तो हम पा सकते हैं कि परमेश्वर ने जीवन के वृक्ष का मार्ग को अवरुद्ध करने के लिए करूबों को रखा।
창세기의 내용을 쭉 보니까 하나님께서 죄인들을 생명과의 그 나무에 접근하지 못하도록끔 그룹천사로 하여금 전부 그 길을 차단시켜 놓으셨습니다. 아무나 범접할 수 없는 그러한 세계.
यह हर किसी के द्वारा लाया नहीं जा सकता है।
그럼 누구만이 그 길을 열 수가 있는가?
फिर इस मार्ग को कौन खोल सकता है?
그것은 생명나무의 길을 차단시켜 놓으신 명령을 누가 했는가를 잘 생각해 보시면 답이 이제 절로 나옵니다.
उत्तर स्पष्ट हो जाता है जब हम विचार करते हैं कि जीवन के वृक्ष का मार्ग किसने बंद किया।
누가 그 길을 차단했습니까?
मार्ग किसने बंद किया? वह परमेश्वर थे जिन्होंने इसे बंद किया।
하나님께서 막으셨습니다.
इस तरह यदि कोई राष्ट्रपति आकर कहता है मार्ग खोलो, तो क्या वह मार्ग खुल जाएगा जिसे परमेश्वर ने बंद कर दिया था?
그렇다면 하나님 명령에 의해서 막힌 그 길이 대통령이 와서 문 열어라 한들 열리겠습니까?
इस मार्ग को कौन खोल सकता है?
그 길은 온 우주에서 오직 유일무이하게 누구만이요?
यह केवल परमेश्वर है।
하나님만이 오셔서 열어줄 수밖에 없습니다.
परमेश्वर को आना चाहिए और हमारे लिए मार्ग खोलना चाहिए।
그래서 육체를 입고 이 땅에 오신 하나님이신 예수 그리스도께서 초림 때 그 길을 열어주셨죠.
इसीलिए यीशु मसीह, परमेश्वर जो इस पृथ्वी पर शरीर में आए थे, ने अपने पहले आगमन पर मार्ग खोला। उन्होंने नई वाचा फसह में जीवन के वृक्ष का सत्य रखा।
생명과의 그 진리의 그 길을 유월절 새 언약 안에 전부 고스란히 담아 놓으셨습니다. 그때 이상한 일이 발생했습니다.
हालांकि कुछ दुर्भाग्यपूर्ण हुआ। यीशु के स्वर्गारोहण के बाद चर्च ने लगभग 100 वर्षों तक फसह मनाया,
예수님이 올려오시고 난 이후에 100여 년 동안 아무 문제 없이 잘 지켜졌는데 AD 155년경에 가서 유월절에 대한 문제를 이제 유발시키기 시작했습니다.
लेकिन 155 ईसा के आसपास संघर्ष उत्पन्न हुआ।
그 당시에 교회가 동방교회와 서방교회로 둘로 나눠 있었습니다.
उस समय चर्च पूर्वी चर्च और पश्चिमी चर्च में विभाजित था। हम इसे चर्च के इतिहास में पा सकते हैं।
교회 역사를 바라보면요. 동방교회는 폴리갑이라는 사람이 대표로 절대 우리는 니산월 14일 외에는 다른 날 유월절 지키는 것은 원치 않는다.
पोलीकार्प पूर्वी चर्च का प्रतिनिधि था। उसने कहा, हम निशान महीने के चौदहवें दिन के अलावा किसी अन्य दिन फसह का पर्व नहीं मनाना चाहते। यीशु मसीह ने यही किया था और सभी प्रेरितों ने भी निशान महीने के चौदहवें दिन फसह मनाया था।
예수 그리스도께서도 그랬고 있고 사도들도 다 니산월 14일에 유월절을 지켰는데 엉뚱한 일요일에 유월절 지키자 하는 것은 말도 안 되는 소리다.
इस तारीख के अलावा किसी अन्य रविवार को फसह का पर्व मनाना बेतुका है।
그 1차 AD 155년에 서방교회 대표자 아니케토스와 동방교회 폴리갑이 격대를 했습니다만 합의를 보지 못했습니다.
155 ईसा में पश्चिमी चर्च के एनिसेटस और पूर्वी चर्च के पोलिकार्प के बीच पहला विवाद छिड़ गया, लेकिन वे एक समझौते पर नहीं पहुंच सके। फिर एक सौ सत्तानवे ईसा के आसपास फसह को नष्ट करने का दूसरा प्रयास शुरू हुआ।
그러다가 이제 AD 197년경에 두 번째 또 유월절을 없애는 작업이 또 시작되었습니다. 빅토르 여왕에 의해서 이제 유월절을 무조건 일요일 날 지켜야 된다.
पोप विक्टर ने घोषणा की फसह रविवार को मनाया जाना चाहिए और दूसरों को मजबूर किया।
일요일 쪽으로 이제 끌고 갔습니다. 이러니 동방교회에서는 그 폴리크라테스가 펄쩍 나는 8대 감독자로서 우리 전 있는 감독자들이 한 번도 우리 3월 14일 외에 다른 날 유월절 지키는 건 본 적도 없다고.
जवाब में पूर्वी चर्च के पोलिक्रेटिस ने उसका विरोध किया। आठवें बिशप के रूप में मैंने कभी भी पूर्वजों को निशान के चौदहवें दिन के अलावा किसी अन्य दिन फसह का पर्व मनाते नहीं देखा। यह चर्च के इतिहास में दर्ज है।
교회 역사에 나옵니다.
यह कुछ ऐसा है जिसे मैंने पहले कभी नहीं देखा।
본 적도 없는데 무슨 그런 황당한 소리를 하느냐.
हम इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते।
절대 그건 용납할 수 없다. 이렇게 해서 이제 197년경에 또 2차 격돌이 벌어졌습니다만 또 무산이 되었습니다.
एक ईसा के आसपास दूसरा विवाद हुआ, लेकिन यह प्रयास एक बार फिर असफल रहा। लेकिन 325 ईसा में जीवन के वृक्ष का सत्य फसह नष्ट कर दिया गया।
그랬던 것이 이제 결국 AD 325년에 가서 예수 그리스도께서 참으로 우리 인류에게 주신 최대의 선물인 생명과의 유월절 진리가 없어져 버립니다.
यह सबसे बड़ा उपहार जो यीशु ने मानव जाति को दिया था, नष्ट कर दिया गया था। चूँकि मानव जाति भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष से खाने के द्वारा मरने के लिए नियत है, इसलिए उन्हें जीवन के वृक्ष की आवश्यकता है।
선악과 먹고 죽게 되었던 인류 인생에게 필요한 것은 생명과였습니다. 돈도 필요 없고 어떤 학문도 필요 없습니다.
उन्हें जिस चीज की आवश्यकता है वह धन या किसी प्रकार की शिक्षा या प्रसिद्धि या शक्ति नहीं है।
명예도 권력도 필요 없습니다. 이 생명과의 유월절 진리를 집요하게 155년, 197년, 325년 끊임없이 없애는 노력과 작업을 했던 거예요.
लेकिन 155, 197 और 325 में जीवन के वृक्ष फसह के सत्य को नष्ट करने का प्रयास किया गया। अंत में रोमन सम्राट कॉन्स्टेंटाइन ने पूर्वी और पश्चिमी दोनों चर्चों से सारे बिशपों, आधुनिक शब्दों में पादरियों को इकट्ठा किया और सम्राट के रूप में अपने अधिकार के साथ उसने 325 ईसा में निकिया की परिषद में फसह को नष्ट कर दिया।
그러다가 결국 로마 콘스탄틴 황제가 동방교회, 서방교회 할 것 없이 감독자들을 오늘날로 말하면 목회자들을 다 불러 모았습니다. 황제로서의 어떤 그 권위를 가지고 AD 325년에 니케아라는 그 지방에서 결국 유월절을 없애는 이와 같은 일이 발생하게 된 것입니다. 유월절이 없어졌다는 것은 인류에게 희망이 없어진 것입니다.
फसह का उन्मूलन आशा के अभाव को दिखाता है।
하늘에서 죄짓고 내려왔던 인류 인생에게 가장 필요한 내용이 바로 예수께서 주신 그 유월절이라는 새 언약의 선물입니다.
मानव जाति के लिए जिन्होंने स्वर्ग में पाप किया, सबसे आवश्यक तत्व नई वाचा का फसह है, जिसे यीशु ने मानव जाति को एक उपहार के रूप में दिया था।
이걸 이제 못 지키게 하고 지키는 자들을 다 투옥시키고 죄인 취급해버리고
फिर भी उन्होंने लोगों को उसे मनाने से मना किया और इसे मनाने वालों को जेल में डाला। 1600 वर्षों की लंबी अवधि से लोग फसह को नहीं मना रहे हैं और यह आज तक जारी है।
1600년이라는 긴 시간 동안 유월절을 지키지 않는 것이 당연한 어떤 가르침인 양 오늘날까지 흘러오게 된 것입니다. 그런데 우리 하나님께서 이 땅에 오신 것은 무엇 때문에 오셨다고 했죠?
लेकिन परमेश्वर के इस पृथ्वी पर आने का उद्देश्य क्या है?
인류를 구원하기 위해서 오셨다고 했습니다.
वह मानव जाति को बचाने के लिए आए हैं।
자기를 바라는 자들을 구원에 이르게 하기 위해서 두 번째 오신다고 했는데 두 번째 오실 때 그냥 오시면 아무 소용이 없습니다.
वह उन लोगों के उद्धार के लिए दूसरी बार प्रकट होंगे जो उनकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। जब वह दूसरी बार आएँगे तो उन्हें खाली हाथ नहीं आना चाहिए।
뭘 가지고 오셔야 됩니까?
उन्हें क्या लाना चाहिए?
에덴 동산에 반드시 그 생명과를 가지고 오셔야지만 인류를 죄 가운데서 속량할 수가 있기 때문에 이 땅에 두 번째 오실 때 틀림없이 생명과의 진리인 유월절을 가지고 오셔야 됩니다.
उन्हें मानव जाति को उनके पापों से छुड़ाने के लिए जीवन के वृक्ष को लाना चाहिए। इसीलिए जब वह दूसरी बार आएँगे तो उन्हें फसह जीवन के वृक्ष का सत्य लाना चाहिए।
그냥 제가 하는 얘기가 아니고 성경이 우리에게 알려주고 그리스도 안상홍께서 우리에게 또 교훈하시고 가르침을 주셨던 내용들입니다.
ये मेरे अपने शब्द या विचार नहीं है, ये बाइबल की शिक्षाएँ हैं और वह है जो मसीह आन सांग होंग ने हमें सिखाया है।
오늘날 교회에서는 뭐 유월절 없어도 된다 하는 식으로 얘기합니다만 천국 가고 구원을 받을 사람들에게 반드시 절대적으로 필요한 것입니다.
आज संसार में चर्च कहते हैं कि फसह का पर्व अनावश्यक है, लेकिन वास्तव में यह उन लोगों के लिए अत्यंत आवश्यक है जो स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करना चाहते हैं। आइए हम यशायाह अध्याय 25 आयत 6 देखें।
이사야 25장 6절의 말씀 봅시다.
만군의 여호와께서 이 산에서 만민을 위하여 기름진 것과 오래 저장하였던 포도주로 연회를 베푸시리니 곧 골수가 가득한 기름진 것과 오래 저장하였던 뭘 한다고요?
सेनाओं का यहोवा इसी पर्वत पर सब देशों के लोगों के लिए ऐसा भोज तैयार करेगा जिसमें भांति भांति का चिकना भोजन और निथरा हुआ दाखमधु होगा। उत्तम से उत्तम चिकना भोजन और क्या तैयार किया जाएगा? और बहुत ही निथरा हुआ दाखमधु होगा।
맑은 포도주를 하신다고 했습니다. 포도주는 포도주인데 얼마나 오래 저장된 것입니까?
इस दाखमधु को कितने समय तक संग्रहित किया गया है? इसे 1600 से अधिक वर्षों से संग्रहित किया गया है।
1600년이라는 오랫동안 저장되었던 그 포도주로 사망을 멸하는 연회를 베푸신다.
परमेश्वर पुराने दाखमधु से एक भोज तैयार करेंगे और वह मृत्यु का हमेशा के लिए नाश करेंगे।
성경 66권 중에 어떤 포도주에 사망을 없애는 능력을 약속을 했습니까?
पूरी बाइबल में किस दाखमधु में मृत्यु को नष्ट करने का वादा किया गया है? यह तब था जब यीशु मसीह ने यह कहते हुए नई वाचा स्थापित की, मुझे बड़ी लालसा थी कि दुख भोगने से पहले यह फसह तुम्हारे साथ खाऊं।
예수 그리스도께서 너희와 함께 이 유월절 먹기를 원하고 원하였다 하시는 바로 새 언약을 세우실 때 허락을 행하신 것입니다.
दूसरे शब्दों में, जब परमेश्वर ने कहा मैं मृत्यु का सदा के लिए नाश करूँगा, तो इसका क्या अर्थ है?
그럼 사망을 영원히 멸한다는 것은 달리 표현하면 뭘 주시겠다는 뜻이 되죠?
इसका मतलब है कि वह हमें अनंत जीवन देंगे।
영생을 주겠다는 뜻입니다.
वास्तव में फसह मानव जाति के लिए एक बहुमूल्य उपहार है।
유월절은 우리에게 너무나도 크나큰 선물입니다. 천국 가기를 원하는 사람들은 반드시 이 진리 안에 있어야만 하는 것입니다.
जो लोग स्वर्ग के राज्य में जाना चाहते हैं उन्हें इस सत्य में होना चाहिए।
예.
आइए हम एक बार फिर अध्याय 25 पर एक नजर डालें।
25장의 말씀 다시 한번 보세요.
सेनाओं का यहोवा इसी पर्वत पर सब देशों के लोगों के लिए एक ऐसा भोज तैयार करेगा जिसमें भांति भांति का चिकना भोजन और निथरा हुआ दाखमधु होगा।
만군의 여호와께서 이 산에서 만민을 위하여 기름진 것과 오래 저장하였던 포도주로 연회를 베푸시니 곧 골수가 가득한 기름진 것과 오래 저장하였던 맑은 포도주를 하실 것이며 또 이 산에서 모든 민족에 가려진 면박과 열방에 덮인 휘장을 제하시며 사망을 영원히 멸하실 것이며 포도주를 가지고 사망을 멸한다고 하니까 이것은 유월절 포도주 외에는 없다는 사실을 우리가 익히 알고 있는 대목이 되겠습니다.
उत्तम से उत्तम चिकना भोजन और बहुत ही निथरा हुआ दाखमधु होगा। और जो पर्दा सब देशों के लोगों पर पड़ा है, जो घूंघट सब जातियों पर लटका हुआ है, उसे वह इसी पर्वत पर नष्ट करेगा। वह मृत्यु का सदा के लिए नाश करेगा। परमेश्वर दाखमधु से मृत्यु का नाश करेंगे। यह फसह के दाखमधु को संदर्भित करता है। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि केवल फसह के दाखमधु में ही ऐसी प्रतिज्ञा है।
주 여호와께서 모든 얼굴에서 눈물을 씻기시며 그 백성의 수치를 온 천하에 피하시리 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라.
और प्रभु यहोवा सबों के मुख पर से आँसू पोंछ डालेगा और अपनी प्रजा की नाम धराई सारी पृथ्वी पर से दूर करेगा, क्योंकि यहोवा ने ऐसा ही कहा है। उस समय यह कहा जाएगा,
그날에 말하기를 이는 방금 오래 저장하였던 포도주로 사망을 영원히 멸하는 이 연회를 베푸시는 이분은 누구시라고요?
इस भोज का आयोजन कौन कर रहे हैं जिसमें निथरे दाखमधु से मृत्यु का नाश किया जाता है?
우리의 하나님이시라.
वह कौन है? देखो, हमारा परमेश्वर यही है।
우리가 그를 기다렸으니 그가 우리를 구원.
हम इसी की बाट जोते आए हैं कि वह हमारा उद्धार करे।
여러분, 여러분과 저에게 유월절 새 언약을 허락해 주시고 에덴의 영적 생명과를 가져다 주신 분이 바로 누구십니까?
सभी लोगों, किसने हमें नई वाचा का फसह दिया है? हमारे लिए जीवन का आत्मिक वृक्ष कौन लाए? मसीह आन सांग होंग और नई यरूशलेम स्वर्गीय माता इसे हमारे लिए लाए हैं, है ना?
그리스도 안상홍 우리 새 예루살렘 하늘 어머니 아니시겠습니까? 성경은 분명히 말씀하시길 이분은 바로 다름 아닌 하나님이십니다.
बाइबल स्पष्ट रूप से दर्ज करती है, देखो हमारा परमेश्वर यही है, हम इसी की बाट जोते आए हैं कि वह हमारा उद्धार करे।
우리가 그를 기다렸으니 그가 우리를 구원하실 것입니다.
हमें अपने उद्धार के लिए किसी और चीज पर निर्भर नहीं रहना चाहिए।
다른 데 구원을 의지하지 말라는 겁니다. 인류에게 있어서 가장 필요한 것이 생명과인데 이 부분은 하나님만이 하실 수 있는 부분입니다.
मानव जाति के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज जीवन का वृक्ष है। केवल परमेश्वर ही जीवन के वृक्ष को ला सकते हैं।
이런 새 언약의 유월절을 우리에게 영생과 구원의 길을 열어주시고 영적 생명과의 그 진리인 새 언약 유월절 안에 인도해 주신 그리스도 안상홍 새 예루살렘 하늘 어머니께 영원한 감사와 영광과 찬양을 돌립니다.
नई वाचा फसह के द्वारा अनंत जीवन और उद्धार के मार्ग को खोलने और जीवन का वृक्ष के सत्य की ओर हमारी अगुवाई करने के लिए मैं मसीह आन सांग होंग और नई यरूशलेम स्वर्गीय माता को अनंत धन्यवाद देता हूँ।
예. 오직 새 언약의 유월절 진리를 가지고 이 땅에 등장하신 바로 그가 우리를 죄 가운데서 속량해 주시고 우리 구원을 위해서 두 번째 등장하실 그리스도시라는 사실을 다시 한번 성경의 예언을 통해서 확인하시고 그리스도 안상홍께서 어디로 인도하시든지 하늘 어머니께서 어디로 인도하시든지 끝까지 따름의 도를 할 수 있는 저와 여러분들이 되어야 되겠습니다.
वह जो नई वाचा फसह के साथ आते हैं, मसीह है जिन्हें मानव जाति के उद्धार के लिए दूसरी बार प्रकट होना है। वह हमें हमारे पापों से छुड़ाएँगे। कृपया बाइबल की भविष्यवाणियों के द्वारा एक बार फिर इसकी पुष्टि करें। जहाँ कहीं मसीह आन सांग होंग हमारी अगुवाई करते हैं और जहाँ कहीं स्वर्गीय माता हमारी अगुवाई करते हैं, हमें अंत तक उनका पालन करने में कभी भी असफल नहीं होना चाहिए।
예.
केवल चर्च ऑफ गॉड के पास जीवन का वृक्ष है।
생명과는 우리 하나님 교회 외에는 없습니다. 이런 새 언약의 진리를 알게 해주시고 유월절 새 언약 진리 가운데 불러주신 아버지 어머니께 많은 감사를 드리고 또 영광을 돌리고 찬양을 돌릴 수 있는 이 기쁨의 이 안식일이 되었으면 좋겠습니다.
स्वर्गीय पिता और स्वर्गीय माता ने हमें सत्य में बुलाया है और हमें नई वाचा के फसह को जानने दिया है। आइए हम इस आनंदमय सब्त के दिन के दौरान उन्हें धन्यवाद और आदर दें।
그 기쁨을 가지고 소망 중에 또 살아갈 수 있는 여러분과 제가 되도록 합시다.
अपने मन में ऐसी खुशी रखते हुए आइए हम उज्जवल आशा के साथ जिए। इसके द्वारा मैं आज के उपदेश को समाप्त करना चाहूँगा।
오늘 말씀 이것으로 또 마치도록 하겠습니다.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
감사합니다.